हेलो फ्रेंड्स, आज हम सूजी का बहुत ही tasty एंड healthy breakfast बनाएँगे, वो भी बहुत ही कम तेल में। ये इतने स्वादिष्ट लगते हैं कि बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को पसंद आते हैं। आप इनको रोज़ बना के खाना चाहेंगे? बच्चों के टिफ़िन के लिए तो ये एकदम परफेक्ट नाश्ता है। तो अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक कटोरी सूजी लिया है, ये 300 ग्राम के करीब है। इसमें एक छोटी कटोरी दही ऐड कर लेंगे। ये फोर टू फाइव स्पून के लगभग है। अब हम इसमें वेजिटेबल ऐड करेंगे। यहाँ मैंने two medium size onion, two medium size tomato, one small capsicum, one carrot, five beans and five green chilli को ग्रेट कर लिया है। दस पंद्रह ग्रीन मटर को भी मैंने यहाँ ग्रेट कर लिया है। इन सबको सूजी में ऐड कर लेंगे। इसमें 2 स्पून सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लेंगे। अब इसमें वन एंड हाफ कप पानी डाल लेंगे। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी ये बैटर बहुत ही पतला है, मगर सूजी जब फूल जाएगी तब ये एकदम परफेक्ट हो जाएगा। इसको हाफ एन आवर के लिए रेस्ट करने देंगे। आफ्टर हाफ एन आवर हम इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तवा को गरम करेंगे। अब हमारा तवा गरम हो गया है। हम इसमें थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। तवे पर बैटर को डालकर इस तरह से फैला लेंगे। आप इसका साइज छोटा या बड़ा अपने पसंद के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। पहले हम इसको लो फ्लेम में बनाएंगे। ये अब ऊपर से थोड़ा सा सूखने लगा है, तो मैं हाफ स्पून तेल चारों तरफ डाल रही हूँ और हाफ स्पून तेल इसके ऊपर भी डाल लेंगे। इसको चारों तरफ से इस तरह से हल्का सा उठा लेंगे। फिर इसको पलट लेंगे। अब फ्लेम मीडियम कर लेते हैं। इनको हम दोनों साइड से पलटकर अच्छी तरह से बना लेंगे।
ये देखिए, हमारा परफेक्ट चीला बनकर रेडी हो गया है। इसी तरह हम इन सबको बना लेंगे। आप चाहें तो इनको चना दाल की चटनी या हरी धनिया की चटनी या फिर सॉस के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही tasty बने हैं। ये मॉर्निंग breakfast के लिए एकदम परफेक्ट नाश्ता है, जो कि झटपट तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thanks friends for watching my video.